आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन में Snapchat Update Nahi Ho Raha Hai या फिर अपडेट करने में पेंडिंग प्रॉब्लम आ रही है तो इसे कैसे ठीक करें। तो इसके लिए यहाँ पे प्ले स्टोर से बाहर आइए और अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। सेटिंग्स ओपन करने के बाद नीचे आइए और यहाँ पे नीचे आकर आएगा ऐप्स, इस पे क्लिक करिए। ऐप्स पे क्लिक करके ऊपर मैनेज ऐप्स पे क्लिक करिए और ये मैनेज ऐप्स आपके फ़ोन में ऐप मैनेजर या फिर ऐप मैनेजमेंट नाम से हो सकता है। तो अब आपके फ़ोन के सारे ऐप आ चुके हैं। अब आप नीचे आइए और नीचे आकर यहाँ पर आ जाएगा गूगल प्ले स्टोर। इस तरीके से इस पर आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद अब नीचे फोर्स स्टॉप पर क्लिक करिए, उसके बाद ओके करिए। यहाँ पे ऊपर स्टोरेज पे क्लिक करिए और नीचे आएगा क्लियर डेटा, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करिए, अब ओके करिए। यहाँ से बैक आइए, फिर से बैक आ जाइए और सेटिंग में ही ऊपर आपको मिलेगा SIM card and mobile network, इस पे क्लिक करिए और यहाँ से मोबाइल डेटा को यानी कि नेट को बंद करिए। उसके बाद फिर से चालू करिए और अब जिस सिम का आप नेट चलाते हैं उस सिम कार्ड पे क्लिक करिए। जैसे कि हम सिम वन पे क्लिक करेंगे और उसके बाद आएगा नीचे एक्सेस पॉइंट नेम्स, इस पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद नीचे यहाँ पे रीसेट पे क्लिक करिए और इसे रीसेट करने के बाद बैक आइए और अब अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करिए, यानी कि बंद करके चालू करिए। फ़ोन को रीस्टार्ट करने के बाद अब प्ले स्टोर ओपन करिए और ओपन करने के बाद चेक करिए, अब आपके फ़ोन में Snapchat Update हो जाएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे फ़ोन में Snapchat Update Ho Raha Hai. तो कुछ इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को ठीक करें। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो हमारी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।